है लुगो स्टुडेंज आर्चेई एछुकेशन हव मासुर की ओNland klas में आपका स्वागत है आज हमारा प्रक्रण है पदपरीच GPU अर्थत आज हम पदपरीच में करेंगे सबसे पहले पद के बारे में समझेंगे कि पद होता क्या है देखिए पद क्या होता है कि जब कोई भी सब्द वाक्य में इस्थान प्रयुक्त कर लेता है इस्थान प्राप्त कर लेता है तो क्या कहलाता है पद कहलाता है जैसे कि यहां इसकी परिवासा लिखेंगे वाक्य में प्रयुक्त शब्द ही क्या कहलाता है? पद कहलाता है कहने का मतलब है कि जब कोई भी सब्द वाक्य में इस्थान प्राप्त कर लेता है तो क्या कहलाता है? पद कहलाता है जैसे यहां हम लिख रहे हैं, राम आम खाता है, ठीक है, तो यहां राम अलग सब्द है, आम अलग सब्द है और खाता है, अलग सब्द है इस इस्तिती में ये क्या कहलाएंगे, सब्द कहलाएंगे, क्या कहलाएंगे, सब्द, और जब इनी सब्दों से हम एक वाक्य का निर्मान करेंगे, तो यही सब्द वाक्य में जाने के बाद किस नाम से जाने जाते हैं, पद के नाम से जाने जाते हैं, जैसे यहां लिखा, र अब ये पद परीचा क्या होता है व्याकरण की द्रश्टी से व्याकरण की द्रश्टी से पद का पूरा परीचे क्या कहलाता है पद परीचे कहलाता है कहने का मतलब है कि व्याकरण की द्रश्टी से पद का पूरा परीचे पद का पूरा परीचे का मतलब उसमें हम संग्या देखेंगे सर्वनाम देखेंगे विशेशान देखेंगे क्रिया देखेंगे लिंग वचन कारकाल आधी देखेंगे तो पद का पूरा परीचे देना क्या कैलता है? पद परीचे अब बात करते हैं कि पद परीचे होता है किस-किस के अधार पी नंबर एक संग्या के अधार पर नंबर दो सर्वनाम के अधार पर नमबर तीन रिशेशन के आधार पर नमबर चार क्रिया के आधार पर नमबर पाँच लिंग के आधार पर वचन के आधार पर कारक के आधार पर और काल के आधार पर अब ध्यान देने के बात ये है कि पद परिचा करते समय हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए पहली संग्या के द्यान रखना ची hey कि जिसका भी हो पद परीचा करवा रहा है इस भी पद का रेखांकी पद होगा उद्ध हो उसमें संग्या है तो कौन सी है सर्नाम है पहला उधान है सामाने से उधान लेंगे राम जाता है इस प्रकार का कोई वाक्य आ गया परिक्षा के दोरान और इसमें कोई भी रेखांकित पद आ गया जैसे राम यहां रेखांकित पद है राम तो परिक्षा में क्या पूछता है कि राम जाता है वाक्य में रेखांकित पद का क्या कीजिए पद परीजे तो सबसे पहले पद परीजे करते समय उसी पद को हम लिखेंगे और अब इसमें देखेंगे कि राम जो सब्द है ये व्याकण की दृष्टी से कैसा सब्द है तो किसी व्यक्ति का नाम है तो नाम वाले सब्दों को किस नाम से जानते हैं संग्या के नाम से जानते हैं किस नाम से जानते हैं संग्या के नाम से और संग्या की भेद कितने होते हैं तीन कितने होते हैं तीन पहला है व्यक्ति वाचक व्यक्ति वाचक संग्या दूसरी होती है जाति वाचक संग्या और तीसी होती है कौन से भावाचक संग्या अब ये क्या होती है व्यक्ति वाचक में किसी भी व्यक्ति वस्तू इस्थान आदी के नाम का बोध हो तो वो व्यक्ति वाचक संग्या कहलाएगी जाती, समू, समुदाय, वर्ग, विशेश का बोध हो तो जाती वाचक संगया कहलाएगी विशेश भाव की प्रधानता हो विशेश विशेशता की प्रधानता हो तो वो कौन सी संगया कहलाएगी भावाचक संग्य कहलाईगी आईए उधान के उधान पर राम है ये किसी व्यक्ति का क्या है नाम है तो नाम वाले सब्दों को कौन सी संग्य कहेंगी व्यक्ति वाचक संग्य तो इसका पहला बिंदू बनेगा इसका पहला बिंदू बनेगा व्यक्ति वाजक संग्या अब हम लिंग और वचन देखेंगे फिर कारक देखेंगे राम है यह पुलिंग है क्योंकि यह किसी पुरुस का नाम है तो दूसरे बिंदू बनेगा पुलिंग तीसरे बिंदू आता है वचन का वचन हिंदी सब्सक्राइ. यह बोद बनेगा बढनावान किसी बीती संख्या का नाम ह मतलम होला खिंखक राक से यह वाम है क्वेर घाल सेविधा कराiatे अब लास्ट पॉइंट इसमें लिखेंगे हम कारक का, तो कारक, देखिए, किसी भी काम को करने वाला, कौन सा कारक है लाता है, करता, कौन सा कारक होता है, करता, यहां जा कौन रहा है, राम जा रहा है, ठीक है, तो यहां कारक, जो राम है, वो कौन सा कारक हो जाएगा, करता कारक फिर देख एख बर वाय चारमिंजन इंड है है कि एघ्डल टार फिर डराम हम पड़ परेचे सब्सक्राइब सब्सक्राइब अंत्रगत माना जाता है व्यक्ति वाच्व संग्या की अंत्रगत फिर आते हैं हम पुल्लिंग पर तो राम पुल्लिंग है पुरुष जाती का बोद करवा रहा है तो पुल्लिंग उसके बाद आते हैं वचन पर वचन राम अकेला जा रहा है तो एक वचन और जाने का काम किस जाना खाना पीना आना जाना यह सब coding होते हैं जहां किसी काम का करना होना पैस त्क्लिण कर essere थीक always but just all यहाँ जाता है अब जाता है इसमें सब inspector अक्षे में दो प्रकार की होती है पहली होती है आकरमक की आप है अप दूसरी कौन सी होती है सक्रमक परिभासा दोरा देख वर जा किसी जिस किरिया में करम नहीं होता है जिस किरिया में करम नहीं होता हो कौन सी किरिया कहलाती है अक्रमक जिस किरिया में करम पाए जाता है वो कौन सी किरिया कहलाती है सक्रमक वाके को द्यान से देखिए राम जात आता है और जाना करिया इसमें कोई करम है नहीं कौन सी करिया के अंतरगद आएगा अकर्मक करिया के अंतरगर तो पहला बिंदू बनेगा इसका अकर्मक करिया उसके बाद में वह लिंग और बचन पुल्लिंग यहां क्यों आया क्योंकि जाता है और यह भी किस के साथ आ रहा है राम के साथ आ रहा है तो राम पुल्लिंग है तो यहां जाता है भी क्या लिखा जाएगा पुल्लिंग में और वही एक वचन अब किरिया में एक जो लास्ट बिंदू होता है वो किसका देखा जाता है काल का देखा जाता है किसका काल का जाता है ताहे तीहे तेहे किस काल के अंतरकत आते हैं वर्तमान काल के अंतरकत तो लास्ट बिंदू हो जाएगा वर्तमान काल इस प्रकार चे हमने राम जाता है राम और जाता है पद का क्या किया पद परीच है दूसरा उधान देखेंगे मोहन खाना खाता था ठीक है तो यहां हम पद परीचा करेंगे जैसे मोहन का कर लिया और खाता था का कर लिया मोहन यहां लिखा हमने मोहन मोहन का पद परिजर किया हमने तो मोहन कैसा सब्द है संगय सब्द है संगय में कौन सा वही व्यक्ति वाचक है संगय क्योंकि मोहन किसी व्यक्ति का क्या है नाम है ना मौले सब्दों को कौन से संगय माने जाती है व्यक्ति वाचक संगय व्यक्ति कौन सा लिंग होगा पुल लिंग वचन मोहन अकेला खाना खा रहा है तो एक संख्या का बोध कराने वाले कौन से वचन में आते हैं एक वचन में आप देखो इसमें कारक देखेंगे मोहन खाना खाता था खाना खाने का काम किसके द्वारा के आ गया था मोहन के द्वारा तो किसी भी काम को करने वाला जो कारक होता है वो कौन सा कारक होता है करता कारत ठीक है अब यहां आपने लिखा खाता था खाता था खाना पीना वही ब्रकार कि आकरम को शकरमक अभी आपको आपको बताया था कि जहां करम नीं हो estamos कर्म वह उती है जैसा कि पहले उद्धान में लिखा गया था और क्रम होता वह कौन सी किरिया होतीях सकर्म अभी कैसे परचाननें हैं कि किसमें अकरमक कीरिया हैं सकरम क क्रिया ज्यान दे मोहन खाना खाता था मोहन करता खाता क्रिया क्या क्या खा रहा है क्या से प्रसंद किया क्रिया के साथ करता को जोड़के क्या से प्रसंद किया उत्तर के प्राप्ति हुई ठीक है तो वहां कौन सी क्रिया होती है सक्रमा क्रिया होती है कौन सी क्रिया होती है स सब्सक्राइब करना ठीक है अब वह लिंग और वचान लिंग कौण खाता था मौहन खाता था मौहन क्या आए या पर फुल लिंग यहां मी क्या लिखेंगे फुलिंग अब वह वचान एक वचान अब काल देखो, खाता था, जिन बाक्यों के अंत में, था, थे, थी, आए, वो कौन सा काल होता है, भूत काल इस प्रकार से हमने क्या किया इनका पद परीजे, तीसरा उधाना और देखी कविता बाजार जाती है, कविता बाजार जाती है, इसमें हमने पद परीजे किया कविता का और जाती का, जैसे कविता किसी लड़की का नाम है और नाम वाले सब्दों को बार बार आपको बताया जा रहा है कि क्या कहेंगी व्यक्ति वाचक है, संग्या प्यक्ति वत्त संग्या अब लिंग वचन लिंग कवीता इस्तरी जादे का बहुत करवा रही है अतय क्या कहलाईगी यह इस्तरी लिंग कवीता अकेली जा रही है तो एक वचन कौन जा रही है कवीता पदपरिची किसका चल रहा है कवीता का जाने का काम किसकी द्वारा के जा रहा है कवीता के द्वारा कौन सा कारा करता कारा ओके अब यहां जाती है ध्यान से देखिए जाती है जाना क्या होती है किरिया पद नहीं ठीक है अब यहां बाजार सब्द दिया गया है, बाजार कर्म नहीं है, किसी भी स्थान का बोध कराने वाले जो सब्द होते हैं, वो कर्म नहीं कहलाते हैं, तो यहां कर्म नहीं है, इसका मतलब वाक्य में, जिस क्रिया में कर्म नहीं होता, वो कौन सी क्रिया कहलाती है, अकर्मक्रि वह जाती है तो लिंग कौन से हो जाएगी इस दिए लिए एक बचन और काल ताहती है तेहह आ रहें बाकी कैंते में कौन से काल हो जाएगा वरतमान काल ठैक है ठैक्टी क्लास और बाकी जो से बचा हुआ है वह आपको नेट्स डास में समझाएंगे